नेक्स्ट आता है Story of Prabhavati Gupta. Prabhavati Gupta की कहानी एक बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है। यहाँ से हमको उस वक्त के जो समाज है उसके बारे में काफ़ी इंटरेस्टिंग बातें पता चलती हैं। तो जो प्रभावती गुप्ता थी वो गुप्ता अंपायर की राजकुमारी थी। ये चंद्रगुप्त टू की डॉटर थी, जिनको हम लोग कई बार सम्राट विक्रमादित्य के नाम से भी जान, जानते हैं, जिन्होंने चंद्रगुप्त टू ने 375 टू 415 कॉमन एरा के बीच में रूल किया है, यानी कि लगभग लगभग 35-40 साल तक इन्होंने रूल किया है। तो चंद्रगुप्त टू बहुत इंपॉर्टेंट रूलर हुआ करते थे गुप्ता एम्पायर के, one of the most influential and most powerful ruler ruler of Gupta empire. इनकी बेटी हुई चंद्र प्रभावती गुप्ता। इनकी शादी डेक्कन में रूलर्स वगैरह के साथ में हुई थी, जिनका एक रूलर्स की फैमिली के साथ में हुई थी जिसका नाम था वाकटकास। ठीक है, गुप्ता अंपायर का राज चल रहा है, चंद्रगुप्त टू जो है वो भी रूल कर रहे हैं, उनकी बेटी है प्रभावती गुप्ता। इनकी शादी डेक्कन में, यानी कि आज की तारीख में हैदराबाद का जो इलाका है वहां पर जो रूलिंग फैमिली थी वाकटकास, उसमें हुआ था। अब संस्कृत के जो लीगल टेक्स्ट वगैरह आपको देखने को मिलते हैं उस जमाने के, उसमें अपने को यह पता चलता है कि जो महिलाएं हैं उनके पास में लैंड वगैरह जैसे रिसोर्सेज का इंडिपेंडेंट एक्सेस नहीं होता था। संस्कृत के टेक्स्ट में आपको यह अंदाजा पता चलता है कि उस वक्त की महिलाओं के पास में इंडिपेंडेंटली जमीन के ऊपर कोई अधिकार नहीं हुआ करता था, वो भूस्वामिनी नहीं होती थी। जिस तरीके से आप जमीन के मालिक को, अगर कोई पुरुष है तो उसको आप भूस्वामी बोल दोगे, जमीन का मालिक, मगर उस तरीके से भूस्वामिनी जो है वो नहीं हुआ करती थी। महिलाओं को जनरली जमीन की ओनरशिप या दूसरे इस तरीके के इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज का मालिक नहीं बनाया या मालकिन नहीं बनाया जाता था। मगर प्रभावती की कहानी यहीं पे इंटरेस्टिंग हो जाती है। यहां पर अब एक जगह जो है संस्कृत के टेक्स्ट में यह बोला जा रहा है कि महिलाओं के पास में जमीन के ऊपर इंडिपेंडेंट अधिकार नहीं है या फिर नहीं होना चाहिए, इस तरीके की बात की जा रही है। इसी वक्त में आपको प्रभावती का एग्जाम्पल देखने को मिलता है। इनके इंस्क्रिप्शन से पता चलता है कि ना सिर्फ इनके पास जमीन थी, यानी कि ना सिर्फ ये भूस्वामिनी थी, मतलब इस चीज के एकदम ये जो बात यहां पे लिखी गई है उसके अपोजिट में जा रही है, बट साथ ही साथ वो जमीन को लैंड ग्रांट के रूप में दान भी किया करती थी, भूदान भी वो किया करती थी। ठीक है जी, तो एक बड़ी ये इंटरेस्टिंग बात निकल कर आ रही है। संस्कृत के टेक्स्ट इस जमाने के क्या कह रहे हैं, महिलाओं के पास में जमीन के ऊपर इंडिपेंडेंट अधिकार या इस तरीके के इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज के ऊपर इंडिपेंडेंट अधिकार नहीं होना चाहिए या नहीं होता था, और वो इस तरीके से जमीन की मालकिन नहीं हुआ करती थी। अब उसी वक्त में प्रभावती का एग्जाम्पल आपको देखने को मिलता है, जिनके इंस्क्रिप्शन से पता चलता है कि ना सिर्फ इनके पास में अच्छी खासी जमीन थी बट ये उस जमीन का दान भी किया करती थी। इससे दो बातें पता चलती हैं। एक तो ये कि अगर आप आ, क्योंकि ये रानी थी, क्योंकि ये क्वीन थी, तो ये एक एक्सेप्शन थी, या, या इससे आप ये कह सकते हो कि अगर आपका स्टेचर हाई है, अगर आप पावर एक्वायर करते हो, अगर आप पावर रखते हो, तो समाज के जो नियम कायदे हैं वो आप पे लागू नहीं होते। एक तो ये बात आप कह सकते हो। दूसरी बात आप ये कह सकते हो, ये भी हो सकता है कि जो संस्कृत के लीगल टेक्स्ट थे इनका एप्लीकेशन हर जगह यूनिफॉर्म नहीं था। हो सकता है किसी इलाके में, जैसे यूपी और बिहार के जो इलाके हैं, जो गैंगेटिक वैली आती हैं, हो सकता है वहां पर ये Sanskrit text letter and spirit में फॉलो हो रहे हो। जहां प्रभावती गुप्ता की शादी की गई थी नीचे हैदराबाद दक्कन के इलाके में, हो सकता है वहां पे उतना ज्यादा यूनिफॉर्मली फॉलो नहीं हो रहे हो, लोग उनको अवॉइड कर देते हो या फिर उनको बस ब्रॉडली फॉलो कर, करते हो, स्ट्रिक्टली फॉलो ना करते हो। तो दो बातें यहां से अपने को ये समझ में आती हैं प्रभावती गुप्ता की कहानी से कि एक तो ये जो आपका जमीन वगैरह को लेके और बाकी जो लीगल चीजों को लेकर जो आपके रूल्स एंड रेगुलेशंस बने हुए थे संस्कृत के टेक्स्ट वगैरह में, खास तौर पे आपको जो धर्म सूत्र हो गए, इस तरीके की चीजें जो देखने को मिलती हैं, जो टर्म्स एंड कंडीशंस समाज के ऊपर लागू करते हैं, वो जनरली किंग्स, क्वींस या फिर इस तरीके के पावरफुल लोगों पर लागू नहीं होते थे, या फिर हर जगह उनको एक तरीके से एक समान एप्लीकेबल, उनका जो एप्लीकेशन था वो हर जगह एक जैसा एक समान नहीं था, यूनिफॉर्म नहीं था। चले आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर जो ये लैंड ग्रांट्स वगैरह किए जा रहे हैं, चाहे प्रभावती गुप्ता की कहानी में जो इंस्क्रिप्शंस मिले हैं इसमें, या इसके अलावा भी जो दूसरी जगहों पर जो लैंड ग्रांट्स किए जा रहे हैं, जो जमीन वगैरह दी जा रही है, इसके जो रिकॉर्ड्स रखे जा रहे हैं, इससे हमको काफी कुछ पता चलता है। इससे हमको समाज जो था और खास तौर पर आपका जो रूरल पॉपुलेशन थी उसके बारे में एक अच्छा अंदाजा लग जाता है। हमें यह पता चलता है कि समाज ब्रॉडली तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है। जो भी इंस्क्रिप्शंस मिल रहे हैं भूदान वगैरह के, जमीन के दान के, लैंड ग्रांट्स वगैरह के, जो भी आपके इंस्क्रिप्शंस हैं, ये आपको ये बता रहे हैं कि समाज को आप तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हो। सबसे पहले आते हैं ब्राह्मण, दूसरे आते हैं पीजेंट्स, और तीसरे वो सारे लोग जो बहुत सारी एक्टिविटीज कर रहे हैं आपका किसानी के अलावा, या जो ब्राह्मण नहीं है इसके अलावा जितनी भी दूसरी एक्टिविटीज वगैरह हो रही हैं, जितने भी दूसरे मोड्स ऑफ प्रोडक्शन लगे हुए हैं, राजा को जो टैक्स देते हैं, अलग अलग तरीके के गिफ्ट्स वगैरह देते हैं, अलग अलग तरीके के ट्रिब्यूट देते हैं, वो सारे के सारे तीसरी कैटेगरी में आ जाते हैं। ठीक है जी। इंस्क्रिप्शंस वगैरह में यह भी बताया गया है कि कई बार राजा वगैरह खास तौर पे या फिर कोई बहुत बड़ा अगर भूस्वामी है, वो पूरा का पूरा गांव या एक से ज्यादा गांव अगर किसी ब्राह्मण को या किसी मठ को अगर दान में दे देता था तो इंस्क्रिप्शन में बाकायदा लिखवाया जाता था कि अब ये जो आपका नए मालिक बने हैं इस विलेज के, या फिर जो भी आपका एक से ज्यादा विलेजेस वगैरह के नए मालिक बने हैं, आपने अब वो दो चीजें करनी है। एक तो जो भी आप टैक्स वगैरह दे रहे थे आपने पुराने मालिक को या राजा को जिसने जमीन का या गांव का दान किया है, अब वही टैक्स आपको अपने नए मालिक को भी देना है, प्लस साथ ही साथ आपको इनको ओबे करना है और इनका सम्मान करना है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे लैंड ग्रांट के साथ में ओनरशिप राइट्स किस तरह से चेंज होते हैं उसका भी एक अंदाजा लगता है। अब जो लैंड के ग्रांट्स हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही जगह पे आपको देखने को मिलते हैं। लैंड ग्रांट्स आपको लगभग लगभग हर जगह देखने को मिल रहे हैं इंडिया के। मैं हर जगह की बात कर रहा हूँ, इंडियन सब कॉन्टिनेंट के लगभग लगभग हर इलाके में, जो चाहे आज पाकिस्तान में चला गया हो, चाहे अफगानिस्तान में हो, चाहे इंडियन सबको आज की तारीख का जो पॉलिटिकल इंडिया का मैप है उसमें आता हो, हिंदुस्तान का जो देश है आज उसमें आता हो, आपको हर जगह जो है लैंड ग्रांट्स वगैरह देखने के लिए मिल रहे हैं। थोड़ा बहुत रीजनल वेरिएशन इधर उधर हो सकता है, मगर आपको लैंड ग्रांट देखने के लिए मिल रहा है। थोड़ा बहुत वेरिएशन आपको जो जमीन दी जा रही है उसके साइज में देखने के लिए मिल सकता है। छोटे प्लॉट से लेके वास्ट आपको अनकल्टिवेटेड लैंड्स के लंबे लंबे और बड़े बड़े प्लॉट्स वगैरह दे दिए जा रहे हैं। साथ ही साथ जिस व्यक्ति को जमीन दान की जा रही है उसको बोला जाता है अंग्रेजी में डोनीज। अंग्रेज, जिस व्यक्ति को जमीन दान की जा रही है उस व्यक्ति के उस जमीन के ऊपर क्या राइट्स हैं, वो वहां का पूरी तरीके से मालिक हो गया है, वहां पर वो किसी के ऊपर अब जो है टैक्स लगा सकता है या नहीं लगा सकता, वहां पे रहने वाले लोगों के ऊपर वो अब को वो सजा देने का राइट रखता है कि नहीं रखता, वहां पे वो वहां के जित, जितनी जमीन है उसमें जितने लोग आ गए हैं क्या उसके ऊपर भी उनका राइट बन गया। इस तरीके से एक एक चीज जो है स्पेसिफाई की जाती थी आपके लैंड ग्रांट्स में, और उसके बेसिस पर फिर आपको एक सही अंडरस्टैंडिंग या अंदाजा लगता था कि अगर आपको जमीन मिली है तो उसके साथ में आपके पास और क्या क्या चीजें आ गई हैं, आपके साथ उस जमीन पे ऊपर कितना राइट है और कितना राइट नहीं है, ये भी एक चीज जो है अपने को इसमें समझ में आती है।